समग्र कृषि समाचार विभाग Annapurna agri space में स्वागतम सुस्वागतम। इस विभाग में हम मिर्ची की फसल के प्रबंधन के बारे में जानेंगे। हमारे यहाँ मिर्ची फसल सबसे ज़्यादा उगाई जाने वाली फसल है, लेकिन किसान ज़्यादातर मिर्ची की फसल में उन्हें आने वाली मुख्य समस्या ये है कि कीट। ये कीट की समस्या से उपज का बड़ा नुकसान हो रहा है। ये संकरित बीज आने के बाद एक पौधा 10-12 रुपए में बेच रहे हैं। हम पौधे लाकर रोपाई करने के बाद रोपाई के 10 दिन बाद ही कीट अधिक होकर पौधा अच्छी तरह से ना बढ़कर बढ़ने के बाद फल अवस्था में कीट का प्रादुर्भाव होकर फल चोट खाकर सड़कर सही रंग ना होकर उपज का नुकसान हो रहा है। हमें इन सब का ठीक से नियंत्रण करना है तो उसे क्या करें। मिर्ची की फसल में किसानों को मुख्य रूप से नुकसान कीटों से ही होता है। हम रासायनिक उर्वरक का उपयोग कम नहीं करते, उसका ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। ये सभी करते हैं। कितने प्रकार के रासायनिक कीटनाशक हैं, लेकिन उन सभी को खरीद कर छिड़कते हैं। कीट की दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं, ये सभी करते हैं, लेकिन इन सभी की हमारे मिर्ची के फसल में ना आने के लिए हमें क्या करना चाहिए ये हम नहीं सोचते। लेकिन आज से आपको ये देखना है, नुकसान होने के बाद उसको ठीक करने के बारे में सोचने से भी अगर इस नुकसान को भी हमें ना होने के लिए सावधानी बरतनी चाहिए, हमें नुकसान नहीं होगा और हमारा खर्चा नहीं होगा। मिर्ची की फसल के हर किसान को सावधानी बरतनी चाहिए। आपकी फसल कीट संक्रमित होने से बचाना चाहिए। यही है हर किसान का सबसे प्रथम कर्तव्य। हमें कीटों की दवाइयाँ उतनी मिलेगी, कीट आराम से नियंत्रित हो जाएंगे। इसी प्रकार उर्वरक भी मिलेंगे, उर्वरक भी डाल सकते हैं, उनसे समस्या नहीं। लेकिन मिर्ची की फसल में ये एक समस्या है कि कीट पौधा रोपाई से लेकर हम हर तीन चार दिन में कीटनाशक डालते ही जा रहे हैं, लेकिन किस लिए? वो कीट पौधे के पास ना आने के लिए क्या करना चाहिए ये जानेंगे तो हमें ये समस्या ही ना होगी ना। इसलिए हर किसान अब से अपने मिर्ची की फसल में कीट बिल्कुल ही ना आने के लिए क्या करना चाहिए? अगर आ भी गए तो हमारी फसल उसे बर्दाश्त करने के लिए हमें क्या करना चाहिए? यह है किसान की प्रमुख जिम्मेदारी। आप हर अच्छी तरह सुनने के बाद इसका जरूर अमल कीजिए। मैं जो भी कुछ बोल रहा हूँ वो सावधानी के उपाय है। आप नुकसानी से बचकर अधिक उपज कैसा लेना है, ये हर एक विषय अच्छी तरह सुनिए। निश्चित रूप से आप गुणवत्तापूर्ण मिर्ची की उपज आप ले सकते हैं, क्योंकि मैं जैसा बोल रहा हूं वैसे करके बाजी जाति की बाजी जाति बाजी जाति का संकर को गुंटकल के ये किसान ने चार एकड़ के जमीन में खेती करके अन्य किसी किसान से अधिक उपज पाई है। कोई भी किसान ये नहीं कर पाया। उसके बाद उसने मुझे फोन करके आपके पद्धति का अमल करने के बाद मुझे इतना फायदा हुआ और एक एकड़ जमीन खरीद ली है। ये एक एकड़ की भूमि आपके दिए हुए समाचार की वजह से मैं खरीद पाया हूँ। मतलब साधारण रूप से मिलने वाले फायदे से अधिक फायदे से एक एकड़ जमीन खरीदी है। मुझे बहुत खुशी हुई ये सुनकर। इसीलिए हर किसान भी सबसे पहले कीट ना आने के लिए क्या करना चाहिए, मुख्यतः मिर्ची की रक्षा कैसे करना है, इसे हर किसान ने जानना चाहिए। हमने इसके पहले भी जैविक उर्वरक, जैविक नियंत्रकों की कैसी वृद्धि करना है ये देखा है। 500 किलो पशु गोबर में जैविक उर्वरक, जैविक नियंत्रकों की कैसी वृद्धि करनी है ये हमने जाना है। जिसे नहीं पता वो उसे देखे। हर फसल को ये जरूर करना चाहिए। मिर्ची के लिए तो बहुत ही जरूरी है। मिर्ची या अन्य तरकारी वर्गीय फसलों में ये जरूरी है। इस तरह वृद्धि किए गए 500 किलो पशु खाद को खेत को दीजिए। देने के बाद क्यारी तैयार करते हैं। दो क्यारियों के बीच तीन कदमों की दूरी रहनी चाहिए और ज्यादातर लोग दो पौधे के बीच बहुत कम दूरी रखते हैं, जो नहीं करना चाहिए। एक या डेढ़ कदम रखते हैं, वैसे मत रखिए। दो क्यारियों के बीच तीन फीट रहना चाहिए और दो पौधों के बीच दो फीट रहना चाहिए, क्योंकि मिर्ची का पौधा एक से डेढ़ कदम फैलता है, बाजू के तरफ फैलता है, मतलब इसके तने से बाजू के तरफ एक से डेढ़ फीट फैलता है। लेकिन हम एक डेढ़ फीट के दूरी रखने से पूरा खेत भर जाता है। इस तरह भरने से हवा और रोशनी अंदर नहीं आ पाएगी। हमें फल काटने के लिए भी जगह नहीं रहेगी, रास्ता नहीं होगा, जो बहुत किसान करते हैं। थोड़ी जगह है, जैसे रुपाई करते हैं तो एक क्यारी के बीच तीन कदम दूरी रखिए और दो पौधों के बीच दो कदम रखिए, जिससे वो अच्छी तरह फैलकर आप अच्छी उपज ले पाओगे। मतलब पौधा छतरी जैसे होना चाहिए। मुख्यतः तरकारी के फसल में छतरी जैसा बढ़ना है, लकड़ी की तरह ऊपर नहीं बढ़ना है। यही गलत करते हैं, पौधों को बढ़ने का मौका नहीं देता है। मिर्ची या तरकारियों के पौधों को छतरी जैसा बढ़ने का मौका नहीं देते, जिससे वो लकड़ी के तरह ऊंचा हो जाएगा। मिर्ची के लिए पांच कदम में ऊंचाई जरूर ही चाहिए। उतनी ऊंची होने के बाद उपज नहीं आएगी। तीन कदम काफी है, साढ़े तीन कदम भी ठीक है, लेकिन चौड़ाई होनी चाहिए। पौधा जितना चौड़ा होगा उतनी अच्छी उपज मिलेगी। इसलिए दो क्यारियों के बीच कम से कम तीन कदम दूरी होनी चाहिए और दो पौधों के बीच दो कदम दूरी होनी चाहिए। इसके पहले खेत में 500 किलो पशु खाद वृद्धि करके देना चाहिए। उसके बाद क्यारियां बनाकर रुपाई कीजिए। रुपाई के बाद पौधा जमीन में जड़ व्यवस्था अच्छी बढ़कर उसके बाद रुपाई के बाद 15 से 20 दिनों के बाद पहले बार उर्वरक दीजिए। पहले बार उर्वरक देने से पहले आप एक बार रुपाई के बाद हर पौधे को ठीक से हम गुड़ के पानी में बढ़ाया हुआ ट्राइकोडर्मा विरिडी, स्यूडोमोनस इस द्रावण से ड्रेंच कीजिए। एक एकड़ को एक किलो ट्राइकोडर्मा विरिडी और एक किलो स्यूडोमोनस फ्लोरोसेंस, इन्हें दो किलो गुड़ में 48 घंटे भिगोइए। उसके बाद हर पौधे को भिगोइए। पौधे के जड़ के पास ठीक तरह डालिए। ऐसा करने से जड़ के पास जमीन में जो हानिकारक सूक्ष्म जीवाणु होंगे वो मर जाएंगे। इस तरह भिगोइए। इस तरह हम जड़ व्यवस्था का टीकाकरण कर रहे हैं। उसके बाद पहली बार उर्वरक कैसे देना चाहिए ये जानेंगे। उर्वरक प्रबंधन पद्धति जानने के बाद कीट नियंत्रक पद्धति भी हमें जाननी है। तो अब तक हमने रुपाई की है, इसके 10 दिन बाद जड़ व्यवस्था का टीकाकरण किया है। अब हम उर्वरक और उसके प्रबंधन के बारे में जानेंगे। मैंने कृषि क्षेत्र में कदम रखने के बाद देखा है कि हर किसान एक एकड़ में 20 से 25 बोरियां रासायनिक उर्वरक डाल रहे हैं। मतलब अपने नुकसान को हम खरीद रहे हैं। जरूरत से ज्यादा 20 से 25 बोरियां उर्वरक डालने से कोई भी उपज नहीं बढ़ेगी। आपकी उपज का नुकसान कहाँ हो रहा है ये सोचना चाहिए। रासायनिक उर्वरक अधिक देने से उपज मिलेगी ऐसा सोचना मूर्खता है, जरूरी नहीं है। मिर्ची की फसल में उपाय करने के बाद 10 से 15 दिन के बाद उर्वरक शुरू करना है। छह बार उर्वरक डालना है। ये छह बार भी किसी भी बार उर्वरकों को बोरियों के हिसाब से नहीं देना चाहिए। पहले मिश्रण को तैयार करना चाहिए। इससे पहले ही खेत में उर्वरक कैसे डालना है ये मैंने बताया है। 90 से 120 दिन के फसल को मैं उर्वरक कैसे देना है, 150 से 180 दिनों के फसल में उर्वरकों को कैसे देना है, उनका मिश्रण भी कैसे तैयार करना है, ये भी बताया है। इस वीडियो को आप एक बार देखिए। तो पहली बार मतलब वृद्धि अवस्था। इस वृद्धि अवस्था में उर्वरकों को दो बार एक ही मात्रा में देना है। इस मिश्रणों को कैसे तैयार करना है वो अब बताता हूँ। वैसे ही तैयार कीजिए। संभ्रमित होकर बाजू वाले किसान की फसल मुझसे ऊंची है, ऐसे घबराकर सिर्फ डीएपी यूरिया को मत दीजिए, वो जरूरी नहीं है। पौधा जरूरत से अधिक बढ़ना नहीं है, जरूरत से अधिक पत्ते भी नहीं होना चाहिए। आप वो देखकर खुश नहीं होना है। पत्ते को देखकर, उसकी वृद्धि देखकर खुश हो जाता है। वो किसान उपज देखकर ढीला पड़ जाता है, वो नहीं चाहिए। पौधा जैसे बढ़ना चाहिए उतना ही फलने दीजिए, फैलने दीजिए। जरूरत से ज्यादा बढ़ रहा है तो बीच वाले पत्ते काट दीजिए, तभी पौधा फैलता है। जितना बाजू में फैलता है उतनी अच्छी उपज मिलती है। उसी तरह मिर्ची के किसान वृद्धि अवस्था में दो बार 15 से 20 दिन के अंतराल में डालने के लिए उर्वरकों का मिश्रण अभी तैयार करना है। वो कैसे करना है कि 25 kilo urea, 20 kilo DAP, 15 kilo potash, 20 kilo कोकोली, 20 किलो पुडमी, 25 किलो मैग्नीशियम सल्फेट, 10 किलो सूक्ष्म धातुओं का मिश्रण, ये सभी को मिलाकर हमें एक मिश्रण तैयार करना है। सूक्ष्म धातुओं के मिश्रण के लिए prathibha biotech का स्टफ उपलब्ध है। मैग्नीशियम सल्फेट मैग्नेट नाम से उपलब्ध है। तो इन सभी का सिर्फ किलोग्राम में ही इस्तेमाल कीजिए।
ना कि बोरियों में करना है। इस मिश्रण को तैयार करके अच्छे से मिलाकर हर पौधे को ठीक से पहुंचेगा, ऐसे समानता से दीजिए। इसी मिश्रण को 15 से 20 दिन के बाद फिर से दोहराइए। इस मिश्रण को तैयार करके पौधों को दीजिए। तो प्रथम वृद्धि अवस्था में पौधों को जो भी चाहिए ये सभी प्रकार के पोषक द्रव्य दिए हैं। आप केवल डीएपी या यूरिया देने से काफी नहीं होगा। पौधे को हर अवस्था में सभी प्रकार के पोषक द्रव्य देना चाहिए। इस अवस्था में किसे ज्यादा या कम देना है वो नियंत्रण करके मिश्रण को तैयार करना है। सिर्फ इस मिश्रण का विनियोग करके हमारे पौधों में इस अवस्था में होने वाले जीवन प्रक्रिया, जैसे कि उसे जितना बढ़ना है उतना ही बढ़ेगा। दबाव डालने से पुनरुत्पत्ति करने की शक्ति घट जाएगी, सिर्फ पौधा ही बढ़ेगा, पुनरुत्पत्ति करने की शक्ति घट जाएगी। यह हम गलत कर रहे हैं। तो पौधे के वृद्धि के लिए दबाव ना डालिए। जब भी हम दबाव डालते हैं तब पुनरुत्पादन करने की शक्ति खो जाती है। वो प्रक्रिया हम ही कर रहे हैं, मगर उसे नहीं करना है। पौधे पर दबाव डाले ऐसे रासायनिक उर्वरक या रासायनिक कीटनाशक या दवाइयाँ कुछ भी इस्तेमाल ना कीजिए। सिर्फ जरूरी है तभी देना। तो इस तरह हम इस मिश्रण को तैयार करने के बाद 15 से 20 दिन के बाद फिर उसी तरह मिश्रण को तैयार करके दूसरी बार देना चाहिए। इस तरह वृद्धि अवस्था में जो उर्वरक देना है ये दे चुके होंगे। इसके बाद पुष्पधारणा अवस्था शुरू होगी। इस अवस्था में उर्वरकों का मिश्रण कैसे बनाना है ये बताता हूँ, अच्छे से नोट कीजिए। पुष्पधारणा में 15 kilo urea, 25 kilo DAP, 10 kilo potash sulphur जो 90% होता है वो 3 किलो, कोकोली 10 किलो, पुड़मी 10 किलो, इन सभी का एक मिश्रण तैयार करके फिर सभी पौधों को समानता से दीजिए। अभी भी किलोग्राम्स में ही देना है। इस तरह तैयार किए हुए मिश्रण को फलधारणा अवस्था में दो बार देना है। 20 दिन के अंतराल में दो बार देना है। इसे देने के बाद पौधे में फलधारणा शुरू होती है। फलधारणा अवस्था में मिश्रण इस तरह होना चाहिए कि 10 किलो यूरिया, 5 किलो डीएपी और 25 kilo potash, 25 kilo calcium nitrate, 10 kilo कोकोली, 10 किलो पुड़मी।
ये सभी सिर्फ किलो में ही होना चाहिए। इस मिश्रण को भी हम फलधारणा अवस्था में दो बार देना चाहिए। फसल की अवधि ज़्यादा हो तीसरी बार भी दे सकते हैं। मात्रा किलोग्राम में ही देना है। अगर फसल की अवधि ज़्यादा हो, 20 दिन ज़्यादा हो, तो मतलब कटाई के बाद और 20 का फसल अवधि हो तो उसमें फिर एक बार इस मिश्रण को डाल सकते हैं। इस तरह दो से तीन बार इस मिश्रण को तैयार करके फसल को दे सकते हैं। अब तक हम सभी अवस्था में सभी पोषक तत्व देते हैं। कार्बन दिया है, कोकोली देने से पीएच को नियंत्रित किया है, नाइट्रोजन दिया, फास्फोरस दिया है, पोटेशियम दिया है, मैग्नीशियम सल्फेट देने से मैग्नीशियम और सल्फर दे रहे हैं। फलधारणा अवस्था में कैल्शियम देने से पौधे को कैल्शियम मिल रहा है। सभी प्रकार के सूक्ष्म धातुओं का मिश्रण भी दे रहे हैं। 16 प्रकार के मूल तत्वों को पौधे को दिया है और सभी अवस्था में जिस अवस्था में किस तत्व की जरूरत है वैसा मिश्रण तैयार करके 16 प्रकार के मूल तत्वों को हमने 6 से 7 बार पौधे को दिया है। यह है पौधे को स्वास्थ्यपूर्ण बढ़ाना। इस तरह किलोग्राम में मिश्रण बना के उर्वरक देने से पौधे की पुनरुत्पत्ति की शक्ति अच्छे से बढ़कर अधिक उपज मिलेगी। जो किसान पौधे की वृद्धि के जुनून में पड़ोसी किसान एक बोरी डीएपी इसे डालकर हमारे खेत से उसका खेत थोड़ा भी बढ़ गया, हमें नींद नहीं आती और कई बोरियां ले आकर डालते हैं। ऐसा मत कीजिए। वृद्धि को देखकर खुश होने वाला किसान उस खुशी को सिर्फ उपज तक ही रहेगी, उपज के वक्त ढीला पड़ जाएगा। इसीलिए सिर्फ वृद्धि के लिए आप फसल मत लीजिए। पौधे में पुनरुत्पत्ति शक्ति अधिक होनी चाहिए, उपज अच्छी होनी चाहिए, फल का आकार बड़ा होना चाहिए, फसल गुणवत्तापूर्ण होनी चाहिए, ये सभी लक्ष्य होना चाहिए। ऐसे होने के लिए हमें किलोग्राम में सही प्रकार के पोषक तत्व पौधे को देना चाहिए। तो ये है, हम मिर्ची के फसल में 6 से 7 बार उर्वरक देना चाहिए। वृद्धि अवस्था में 2 बार, फलधारणा अवस्था में 3 बार देना चाहिए। हर बार किलोग्राम में ही देना है। कार्बन हाइड्रोजन को नियंत्रित करने वाला कोकोली सूक्ष्म धातुओं का मिश्रण स्टफ को दीजिए, मैग्नीशियम सल्फेट को जरूर दीजिए, कैल्शियम नाइट्रेट को भी दीजिए। ये सभी करने से हमारा पौधा स्वास्थ्यपूर्ण बढ़ता है और कीटों को बर्दाश्त कर सकता है।
इस तरह हम पूरे पोषक तत्वों को आहार को देने से काफी सारे कीटों का हम प्रतिबंध कर सकते हैं। मतलब कीटों को सहने की शक्ति पौधे में पूरी तरह मिल जाती है। जब हम पोषक तत्व पहुंचाते हैं, जैसे हम कोरोना वायरस से बाहर पड़ने के लिए डॉक्टर को ये बोलते हैं कि अच्छा आहार ले लो, पौष्टिक आहार ले लो, क्योंकि व्याधि निरोधक शक्ति बढ़ाने के लिए पौधों में भी केवल यूरिया डीएपी इस्तेमाल करने से पौधे की वृद्धि होगी, लेकिन उनमें पुनरुत्पत्ति शक्ति नहीं होगी। पौधे को हम पुनरुत्पत्ति के दिशा में बदलना है। इस दिशा में पौधों को बढ़ाना है। हमें उपज चाहिए। सिर्फ पौधा बढ़ाने से उपज नहीं आएगी। ये हर किसान ने अमल करना चाहिए। उर्वरक प्रबंधन पद्धति का अवलंब करेंगे तो पौधा स्वास्थ्यपूर्ण बढ़ता है, उपज भी देता है। इस प्रकार के बाद मुख्यतः मिर्ची में कीट बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। मैंने इसके पहले के भाग में पौधे कैसे बढ़ाना है ये दिखाया है। उस तरह बढ़ाकर खरीदे हुए पौधे स्वास्थ्यपूर्ण होते हैं। आप उन्हें पूछकर खरीद सकते हैं। पौधे को किस तरह बढ़ाना है ये पूछकर खरीदना है। वैसे पौधे को रोपाई करने से पौधा स्वास्थ्यपूर्ण होता है। फिर भी हमें बाहरी दुनिया से कीटों का हमला होता है, मतलब बगल वाले खेत से वो आ सकते हैं, वो पानी के द्वारा आ सकते हैं या हवा से भी आ सकते हैं आपके फसल में। आप सभी ये कहते हैं पर पड़ोसी का किसान ये नहीं करता, तब हम क्या करें? हो सके तो पड़ोसी किसानों को समझाइए मिलजुल कर काम करने के लिए, कीट नियंत्रण करने के लिए उन्हें भी आवाहन कीजिए। सिर्फ मैं ही अच्छा रहूंगा ये ठीक नहीं है। पड़ोसी किसान अच्छी खेती करता है तो अपनी फसल भी अच्छी रहेगी। पड़ोसी के खेत में कीट बहुत ज़्यादा हो तो उसमें आपका भी नुकसान है। इसीलिए सभी किसान समग्र समाचार की जानकारी हासिल करके सभी किसानों से स्वास्थ्यपूर्ण खेती करनी चाहिए, तभी हम कीटों का नियंत्रण कर सकते हैं। तो बाहरी दुनिया से आने वाले कीटों का प्रबंधन कैसे करना है ये हम जानेंगे। हम जैसे ही जमीन में जैविक उर्वरक और नियंत्रकों को वृद्धि करके देते हैं, तभी हम जड़ सड़न कीट को नियंत्रित करते हैं। यह हर साल करने से तीन साल के बाद एक भी पौधा नहीं मरेगा। ये लिख लीजिए। सिर्फ एक बार करके अपेक्षा करना ठीक नहीं है, क्योंकि हमें जमीन को, जमीन का शोषण किया है, फिर से पुनरुज्जीवन देना है।
तीस साल से।
तीन चार साल लगेंगे। इसके बाद रुकना नहीं चाहिए, हर साल देना चाहिए। तीन साल तो लगेंगे ही पुनरुज्जीवन के लिए। तो इस तरह वृद्धि किए गए जैविक उर्वरक, जैविक नियंत्रक मिश्रण बना के पहले ही खेत को देने से रूट रॉट कीटों से बचेंगे। उसके बाद रुपाई के 10 दिन बाद भिगोना चाहिए। ट्राइकोडर्मा विरोडी स्यूडोमोनस फ्लोरोसेंस को गुड़ के पानी में मिलाकर 48 घंटे के बाद पौधे को भिगोना चाहिए। जड़ व्यवस्था स्वस्थ रहेगी क्योंकि ज़्यादातर कीट जमीन से ही आते हैं। जड़ व्यवस्था स्वस्थ होने से कीटों को रोक देते हैं। उसके बाद भी ड्रेंचिंग करने के 15 दिन बाद फिर से एक बार स्यूडोमोनस फ्लोरोसेंस एक किलो, बैसिलस सबटिलिस एक किलो, मतलब फ्लिक सर्वर एक एक किलो लेकर गुड़ के पानी में 48 घंटे भिगोकर वृद्धि करके उसे पिचकारी कीजिए। इस पिचकारी करने के वक्त कोई भी रसायन इसमें नहीं मिलाना चाहिए, तो अच्छे परिणाम मिलेंगे। आप अगर कोई भी नियंत्रण छिड़क रहे हैं, सभी अलग ड्रम में डालकर तभी छिड़काव कीजिए, लेकिन कीट नियंत्रकों में मिलाकर इसे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। वैसे करना गलत है, लेकिन आप स्यूडोमोनस फ्लोरोसेंस, बैसिलस सबटिलिस को छिड़काव करते समय कीट नियंत्रक नहीं देते हैं, क्योंकि जब कीट नियंत्रक इनमें मिलाते हैं, ड्रम में ही बैक्टीरिया मर जाते हैं। कीट नियंत्रकों के साथ जैविक नियंत्रकों को मिलाना नहीं चाहिए। अगर रसायन का इस्तेमाल कर रहे हो तो इसे अलग से ड्रम में डालिए। अगर ज़्यादा वक्त रखते हैं तो नुकसान हो जाएगा। उसी वक्त ड्रम में डालकर इस्तेमाल कीजिए। तो इस तरह दूसरी बार छिड़कने से दूसरा टीकाकरण किया है हमने। इसके बाद पौधों को लगभग कीटों को बर्दाश्त करने की शक्ति आ जाएगी। इस बाहरी दुनिया से, मतलब अगर पड़ोसी किसान खेती को ठीक से नहीं देख रहा था, हवा के द्वारा कीट संक्रमण का संभव होता है। ज़्यादातर मिर्ची में तना सड़न, फल सड़न ये रोग ज़्यादा होते हैं। इन कीटों से हमें बचने के लिए स्ट्रॉबिन आधारित हेक्साकोनाजोल या ट्राईसाइक्लोजोल या इन कॉम्बिनेशन के उत्पादों को इस्तेमाल कीजिए। आपको रॉकस्टार प्लस नाम से prathibha biotech का कीट नियंत्रक मिलता है। इसे छिड़काव करने से तना सड़न, फल सड़न ये नहीं आएंगे।
जैसे ही कीट दिखाई देता है, आप तुरंत स्प्रे कर दीजिए। उसके पंद्रह दिन के बाद दोबारा छिड़काव कीजिए। इस तरह करने से पहले ही किसी भी प्रकार के नुकसान से बच सकते हैं। इस रॉक स्टार प्लस का छिड़काव करने से, मैंने बताया हुआ टीकाकरण पद्धति का अमल करने से ज़्यादातर कीट नहीं आएंगे और आएंगे तो भी पौधा प्रतिकार कर सकता है। इस तरह हमने आधे फसल का रक्षण किया होगा, नुकसान नहीं होगा। अगर आए तो कीट नियंत्रक रॉकस्टार प्लस को इस्तेमाल कीजिए। कीट अगर कम हो तो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड को या मैंकोजेब को इस्तेमाल कीजिए। ये इस्तेमाल करके देखिए। इस्तेमाल करने के बाद भी नियंत्रण नहीं हुआ तो रॉकस्टार प्लस को मतलब स्ट्रॉबिन बेस्ड फंगीसाइड दीजिए। वो छिड़काव करने से कीट नियंत्रण हो जाएगा। यह है कीटों के नियंत्रण करने की पद्धति। उसके बाद मिर्ची में ज़्यादातर कीड़े रस चूसने वाला कीड़ा और बेरी बोल वर्म कीड़ा, इसमें ज़्यादातर हरा कीड़ा और कैटरपिलर आते हैं। कैटरपिलर और हरे कीड़ों का नियंत्रण करने के लिए इमामेक्टिन के कॉम्बिनेशंस आते हैं, तो उसका छिड़काव करने से सुपर कोमा डूजी उत्पादनों को छिड़काव करने से ये कैटरपिलर और हरे कीड़ों का नियंत्रण कर सकते हैं। उसके बाद रस चूसने वाले कीड़े ज़्यादातर मिर्ची में खटमल ज़्यादा होते हैं। इस सफ़ेद और लाल खटमल या खुजली वाले कीड़ों को नियंत्रित करना हो तो अबामेक्टिन बेस्ड कॉम्बिनेशंस होने वाले उत्पादों को हमें इस्तेमाल करने से खटमल प्रजाति का निवारण कर सकते हैं। Prathibha biotech में एक दो तीन नाम से एक ब्रांड उपलब्ध है, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल करने से बिना पंख के खटमल वर्गीय खुजली वाले कीड़े जो भी है कंट्रोल हो जाएंगे। अगर सफ़ेद मच्छर, हरा मच्छर मतलब पंख वर्गीय रस चूसने वाले कीड़े, इनका प्रभाव अधिक हो तो थायोमिथॉक्सिन या फिर इमिडाक्लोप्रिड, डाइनोटोफ्यूरॉन, डाइफेंथ्यूरॉन और एक उत्पाद नितिन पायरम, इन्हें मिलाकर आप छिड़काव करने से ये पंख वाले रस चूसने वाले कीड़ों का नियंत्रण कर सकते हैं। तो ये है कीड़े या रस चूसने वाले कीड़ों को कैसे नियंत्रित करना, इस विषय पर समाचार। इसीलिए हर किसान भी नर्सरी में पौधे को सावधानी से बढ़ाना चाहिए, वैसे उगाए हुए पौधों को ही खरीदना चाहिए। उसी तरह किलोग्राम्स में मिश्रण बनाकर छः से सात बार देना है।
उसके बाद कीट नियंत्रण, कीटों को कैसे नियंत्रित करना है, इसके बारे में भी मैंने बताया है। हर किसान पहले से ही सावधानी बरत के ये सभी उपचार कीजिए। स्यूडोमोनस फ्लोरोसेंस को, बैसिलस सबटिलिस, ट्राइकोडर्मा विरिडी को पहले से ही देने से कीटों को नियंत्रित कर सकते हैं। कीट नहीं आए उस पर निश्चिंत ना रहे। कीट आने के बाद नियंत्रण करना बहुत मुश्किल होगा। कीट आए या ना आए, टीकाकरण जरूर कीजिए। वो कैसे करना है ये मैंने बताया है। टीकाकरण जरूर करना चाहिए, जैसे अपने बच्चों को करते हैं। पोलियो आने से पहले टीकाकरण करते हैं, ना तो आने के बाद। मीजल्स आने के बाद टीकाकरण करते हैं, क्या नहीं है? इसी तरह पौधे को पहले से ही टीकाकरण करना है, क्योंकि वो एक जीव है, इसलिए कीट आने के पहले से ही टीकाकरण करने से कीटों के आक्रमण को सहन करता है पौधा। कीट आते ही पौधा उसका सामना कर सकता है, तब हमारा नुकसान नहीं होगा, उपज नहीं कम होगी और अधिक उपज मिलेगी जो गुणवत्तापूर्ण होगी, अच्छे रंग और आकार के फल मिलेंगे। तो मिर्ची उगाने वाले हर किसान इन सभी उपायों का जरूर अमल करे, ऐसी आशा व्यक्त करता हूँ। धन्यवाद।